दोस्तों, क्या आपके पास ऐसा पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड है जो आपके पीसी या लैपटॉप में शो करता है, लेकिन जब आप उस पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को ओपन करते हैं तो ओपन नहीं हो पाता है, या आप जब उस पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को अपने सिस्टम में इंसर्ट करते हैं तो सबसे पहले यहाँ एक विंडो का नोटिफिकेशन आ जाता है कि इस पेन ड्राइव को फॉर्मेट करने की ज़रूरत है। आप बिना फॉर्मेट किए हुए इस पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड का यूज नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद यहाँ एक ऑप्शन आ जाता है फॉर्मेट डिस्क का, और आप जब फॉर्मेट डिस्क पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ जो इसका कैपेसिटी है शो नहीं कर रहा है, यानी कि हमने जो पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड अपने सिस्टम में लगाया हुआ है इस पेन ड्राइव का जो कैपेसिटी है लॉस्ट हो गया है। और जब हम स्टार्ट पर क्लिक करेंगे इस पेन ड्राइव को फॉर्मेट करने के लिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक एरर आ जाता है, enable to complete the format. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अगर आपके पास भी ऐसा कोई पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड है तो आप उस पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, करप्टेड मेमोरी कार्ड को ठीक करने के लिए मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद भी इस चैनल पर मैं कुछ और वीडियो अपलोड करने वाला हूं मेमोरी कार्ड के ऊपर, जहां से आप करप्टेड मेमोरी कार्ड को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसा पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड है तो उस पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको डेस्कटॉप पे जाना है, और डेस्कटॉप पर जाने के बाद आप देखेंगे जो कंप्यूटर का यहाँ पे आइकन बना हुआ है, आइकन पर राइट क्लिक करना है। जैसे ही आप कंप्यूटर के आइकन पर राइट क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ एक मैनेज का ऑप्शन है, तो आपको क्या करना है, मैनेज पर क्लिक करना है। जैसे ही आप मैनेज पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे कंप्यूटर मैनेजमेंट का ऑप्शन ओपन हो जाता है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखेंगे एक स्टोरेज का ऑप्शन है और उसके नीचे ऑप्शन है डिस्क मैनेजमेंट का। तो आप क्या करेंगे, डिस्क मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप डिस्क मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके कंप्यूटर में जो भी पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड या हार्ड डिस्क लगे होंगे यहाँ पे शो कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डिस्क जीरो है पाँच सौ जी बी का एक कंप्यूटर का हार्ड डिस्क है। तो इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे एक ऑप्शन है डिस्क वन का रिमूवल, तो यही जो है पेन ड्राइव हमारा लगा हुआ है जो वहाँ पे शो नहीं कर रहा है, वही पेन ड्राइव चौंसठ जी बी का है जो यहाँ पे अनलॉकेड दिखा रहा है। पेन ड्राइव अनलॉकेड यहाँ पे दिखा रहा है, इसलिए पेन ड्राइव वहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो इस पेन ड्राइव को यहाँ से अनलॉकेड हटाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आप देखेंगे न्यू सैंपल वॉल्यूम का ऑप्शन है तो आपको क्या करना है, न्यू सिंपल वॉल्यूम पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू सिंपल वॉल्यूम पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इसका इंटरफेस कुछ इस तरह ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको सिर्फ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड लगा हुआ है उसका साइज यहाँ पे शो करेगा। जैसे कि हमारा जो पेन ड्राइव यहाँ पे चौंसठ जीबी का लगा हुआ है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका साइज यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ अपने पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड का साइज चेक कर लेना है। उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरह का ऑप्शन ओपन हो जाता है। यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप अगले पेज पर चले आएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे ऊपर लिखा हुआ है फॉर्मेट पार्टीशन। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो वॉल्यूम लेवल लिखा हुआ है उसे आप यहाँ से डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा complete the new sample volume. तो आपको क्या करना है, यहाँ से अपना जो पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड लगा हुआ है उसका साइज यहाँ से चेक कर लेना है और फिनिश पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ कुछ देर वेट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो पेन ड्राइव लगा हुआ है यहाँ पे फॉर्मेटिंग हो रहा है। यहाँ पर भी हम कुछ देर वेट कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कि जो पेन ड्राइव फॉर्मेटिंग में था वो कंप्लीट फॉर्मेट हो गया है और यहाँ पर पेन ड्राइव शो भी कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो चौंसठ जीबी का पेन ड्राइव लगा हुआ था पहले ओपन नहीं हो पा रहा था, इसका साइज जो है लॉस्ट हो गया था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे पेन ड्राइव ओपन हो गया है और उसका जो साइज है यहाँ पर कंप्लीट दिखा रहा है। तो चलिए अब हम यहाँ इसका प्रॉपर्टी चेक कर लेते हैं कि कितना शो कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पेन ड्राइव लगा हुआ है इसका प्रॉपर्टीज कुछ इस तरह दिखा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरह से अगर आपके पास ऐसा पेन ड्राइव है जिसका साइज लॉस्ट हो गया है और जब भी आप कंप्यूटर या लैपटॉप में इंसर्ट करते हैं तो यहाँ पे कुछ इस तरह का एरर आता है जैसे आ रहा था, तो उस पेन ड्राइव को आप इस तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों पेन ड्राइव को ठीक करने के लिए और भी बहुत सारे तरीके होते हैं। इसके बाद भी मेमोरी कार्ड के ऊपर और भी वीडियो मैं इस चैनल पर अपलोड करने वाला हूं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन्स को प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिलते हैं फिर दूसरे वीडियो में।